समाजबादी पार्टी के तरफ से सीसामों सीट के लिए एक तरह से मौखिक तौर पर नसीम सोलंकी का नाम को फाइनल कर दिया गया हाला कि अधिकारी गोश्टा नहीं हुई है और आज इर्फान सोलंकी के घर पर माता पसाद जो लीडर ऑफ पोजीशन है वो भी आये थे आप चुनाओ लड़ने जा रहे हैं इसी समय से बिल्कुल बिल्कुल राश्टा जी का आदेश है और जो उन्होंने हमको और दिया तो बिल्कुल हम मानेंगे और इस पैटर्न पर काम करेंगे जैसा बचाहें चलिए आज पहली बार आपने इस बात को सुगार किया है कि जाना है महराजगन जाते हैं विधाई जी के लिए हमारी सबसे बड़ी जिम्मादारी है तो वहां पर भी हमको जाना होता है तो खैर शहर में संगटन और जो है हमार का करता है मैनत कर रहे हैं और जब वक्त आएगा चुनाओ की घुशना होगी तो फिरेंगे आ चाहेंगे बीजेपी का एक आरोप यह है कि जो वादनी थी जिसकी वज़े से इर्फान सुलंकी को सजा हुई वो मुस्लिम भी है और वो लगातार विरोध भी कर रही थी तो इसलिए उनका यह कहना है कि इर्फान सुलंकी का बहुत विरोध है सीसमों छेतर में यह बीजेपी का में कि सीसमों में विधायजी से लोग कितना प्यार करते हैं ऐसी थोड़ी ना चारवर की जनता की बस अब एक आखरी सवाल की आप चुनाओं लड़ने जा रही है तो सीसमों की जनता के लिए कोई संदेश क्योंकि आपने पहली बार स्विकार किया है कि आप लड़ने जा नहीं तो कुछ कहना चाहेंगे बस हम दूआओं की दर्खास सबसे सबसे घुजारिश करेंगे कि पहले दूआ करें कि उनको स्टे मिल जाए उनको जो है जमानत मिल जाए बाहर आ जाए और नहीं है तो जो यह लड़ाई है वो इर्फान सुलंकी के हम लोग सब मिलके करेंगे और साती साथ उन्होंने पहली बर कैमरे पे स्विकार कर लिया है कि वो चुनौलर नहीं जा रही है अन्ड़ागागरवाल टीवी नाइन कांटॉर